आतिशी ने बीजेपी पर निशाना सादा है 500 टीशर्स के ट्रांसफर को लेकर दिल्ली की मंत्री आतिशी ने ये निशाना सादा है 500 शिक्षा को का ट्रांसफर रोका गया ये उनका कहना है ट्रांसफर के आदेश पर LG ने रोक लगाई है ये आतिशी ने कहा है शिक्षा के च्षेत में BJP किरांती नहीं ला सकती घष्टाचार की शिरुवात और ट्रांसफर का ओर्डर पांच हजार टीचर्स का ट्रांसफर रुका है और इस ट्रांसफर को रुकने के पीछे आतिशी ने कहा है कि LG ने ये ट्रांसफर रुका है LG के नाम लेकर और उन्होंने BJP पर एक तरह से निशाना साधा है केंद्र सरकार द्वारा अपॉंटेड चीफ सेकरेटरी ने ये लिखित में दिया है कि टीचर्स की ट्रांसफर पोस्टिंग और सारे सर्विस मैटर्स सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार के अधिकार शेत्र में आते हैं और केंद्र सरकार के नुमाइंदे अलजी साहब के अधिकार शेत्र में आते हैं वारा लिखित कागजात ये दिखा रही है कि ट्रांसफर पोस्टिंग केंद्र सरकार द्वारा की गई उनके एलजी साहब द्वारा की गई और एलजी साहब के आदेश द्वारा की गई मैं तो उनसे यह भी पूछूंगी अगर एलजी साहब के पास पावर नहीं थी ट्रांसफर की और हमारे पास पावर थी तो एलजी साहब में ट्रांसफर और वापिस लेने का अदेश कैसे दिया उसकी पावर उनके पास कहां से आगए देखिए जो सच्चाई होती है ना उसमें बहुत ताकत होती है सच्चाई आखिरकर पूरे देश के सामने पूरी दुनिया के सामने आही जाती है और भारतिय जन्ता पार्टी का ये शड्यंत दिल्ली के सरकारी स्कूरों को तबाह करने का शड्यंत राजदेश के सामने आ गया